हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। आज के लेक्चर में हमें एमसीक्यू और शॉर्ट क्वेश्चन करने हैं। क्लास टेंथ के चैप्टर है how do organism reproduce, ठीक है। और नेक्स्ट लेक्चर में फिर हम लॉन्ग क्वेश्चन करेंगे। अभी यहाँ पे शॉर्ट और एमसीक्यू करते हैं, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं। देखिए, in favourable condition amoeba reproduced by, जो तब उसकी फेवरेबल कंडीशन आती है तो अमीबा कौन से प्रोसेस के थ्रू रिप्रोड्यूस करता है? मल्टीपल के थ्रू, बाइनरी के थ्रू या बडिंग के थ्रू? किसके थ्रू करता है? बाइनरी फिजन के थ्रू करता है। नेक्स्ट देखिए, a feature of reproduction that is common to amoeba, yeast and spirogyra. इन सब में कॉमन क्या चीज़ है? मतलब अमीबा में, यीस्ट में और स्पायरोगायरा में they are all unicellular, they are reproduce asexually या दे ऑल आर मल्टीसेलुलर। ये भी करेक्ट नहीं है, ये सारे यूनिसेलुलर नहीं है। और दे REPRODUCE एसेक्सुअली, हाँ ये बात बिल्कुल ठीक है कि ये सारे किससे REPRODUCE करते हैं? एसेक्सुअली REPRODUCE करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, the ability of a cell to divide into several cells during reproduction in plasmodium cell is called. जो प्लाज्मोडियम होता है, जो आपने देखा होगा कि जिससे मलेरिया होता है वो प्लाज्मोडियम ही होता है, तो उसकी रिप्रोडक्शन कैसी होती है? बडिंग के थ्रू होती है, बाइनरी के थ्रू होती है, मल्टीपल के थ्रू? किसके थ्रू होती है बच्चों? मल्टीपल फिजन के थ्रू होती है। और तब वो जो क्लम्प बनता है, बहुत सारी सेल्स बन जाती हैं मल्टीपल फिजन के थ्रू, उसको बोला जाता है सिस्ट। क्या बोला जाता है बच्चों? सिस्ट बोला जाता है। आप नेक्स्ट देखिए, bryophyllum can be propagated vegetatively by the stem से प्रोपेगेशन होती है उसकी, या लीफ से होती है, या रूट से होती है? बताओ किससे होती है? लीफ से उसकी वेजिटेटिव प्रोपेगेशन होती है। अब नेक्स्ट देखो बच्चों, vegetative propagation refers to the formation of new plant, ठीक है। तो कौन से पार्ट उसमें यूज होते हैं तब वेजिटेटिव प्रोपेगेशन होती है? उसमें स्टेम यूज होती है, लीफ यूज होती है, फ्लावर यूज होती है। फ्लावर यूज नहीं होता है, ठीक है, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में, तो ये तो नहीं होगा। फिर है स्टेम, रूट, लीफ, ठीक है, ये तीन चीज़ें ही यूज़ होती हैं। स्टेम यूज़ होता है, रूट यूज़ होती है, लीफ यूज़ होती है, तो इसका करेक्ट आंसर यही है। फ्रूट यूज़ नहीं होता, ठीक है, तो ये तो करेक्ट होगा नहीं। देखिए next, in a potato vegetative propagation takes place by, जो, अ, आलू होता है उसमें जो वेजिटेटिव प्रोपेगेशन की जाती है वो किस पार्ट से की जाती है? वो रूट से की जाती है, लीफ से की जाती है, ट्यूबर से की जाती है। जो आप आलू देख रहे हैं उसके ऊपर आपने नोट्स देखे होंगे, ऐसे ऐसे ग्रीन यहाँ पे वो निकल आता है, तो इसी को हम क्या बोलते हैं बच्चों? इसी पार्ट को हम क्या बोलते हैं? ट्यूबर बोलते हैं। तो उसी से क्या किया जाता है? Vegetative propagation. अब नेक्स्ट देखो, वेजिटेटिवली प्रोपेगेटेड प्लांट, ठीक है, जो ऐसा प्लांट होगा उसमें क्या होगा? They do not bear root, क्या उनके पास रूट नहीं होगी, क्या ऐसा होगा? या they don't have बर्ड्स, क्या उनके पास क्या नहीं बर्ड्स होंगी या दे आर जेनेटिकली सेम। तो कौन सी बात इसमें ठीक है? देखो रूट्स भी होती हैं, बर्ड्स भी होती हैं, बर्ड्स तो होने बहुत ज़रूरी हैं, बर्ड नहीं होगा, बर्ड क्या होते हैं जो एक एक्स्ट्रा आउटग्रोथ होती है, क्या होती है बच्चों, एक एक्स्ट्रा आउटग्रोथ होती है जो कैपेबल है एक न्यू प्लांट जनरेट करने के लिए, उसको बर्ड बोला जाता है। वो तो ज़रूरी है, रूट भी होनी ज़रूरी है। तो उसमें इसमें ठीक बात क्या है, दे आर जेनेटिकली सेम। तो जो भी वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के थ्रू प्लांट बनते हैं वो जेनेटिकली क्या मिलेंगे आपको, सेम मिलेंगे। अब नेक्स्ट देखो, स्पायरोगायरा रिप्रोड्यूस्ड बाय, स्पायरोगायरा किसके थ्रू रिप्रोडक्शन करता है, आपने देखा होगा उसमें क्या होती है, ऐसे ऐसे स्पायरोगायरा आपको दिखाई देता है, तो उसमें क्या हो जाती है बच्चों, फ्रेगमेंटेशन होती है और हर फ्रेगमेंट के थ्रू एक नया स्पायरोगायरा बन जाएगा। तो किसको थ्रू होगा, फ्रेगमेंटेशन के थ्रू। अब नेक्स्ट देखिए, the seed that contain the future plant called. जो सीड के पार्ट होते हैं, आपने सीड के कौन कौन से पार्ट हैं, मान लीजिए आप एक सीड मान रहे हैं, तो एक क्या होता है बच्चों, एक होता है रेडिकल, क्या होता है, ध्यान से सुनना, एक क्या होता है रेडिकल जिससे रूट बनती है, आर आर से याद रखना, रूट और ये रेडिकल। फिर एक होता है प्लूम्यूल, क्या होता है, प्लूम्यूल होता है, प्लूम्यूल से बनता है ऊपर वाला शूट वाला पार्ट, मतलब प्लांट ऊपर वाला सारा प्लूम्यूल से आता है। और एक होता है कोटिलिडन, क्या होता है कोटिलिडन, जिसमें फूड स्टोर होता है, ठीक है, उसमें क्या होता है सूट, उसमें क्या होता है बच्चों, फूड स्टोर होता है, ना तो रेडिकल से आया, ना प्लूम्यूल से आया, ना कोटिलिडन से आया, तो इसका मतलब किससे आएगा, एम्ब्रियो से आएगा। जर्म सेल जो कि एक नई चीज़ को प्रोड्यूस करने में कैपेबल होती है, कोटिलिडन क्या होता है जिसमें फूड जो है वो स्टोर होता है, तो एम्ब्रियो वही पार्ट है जिससे फ्यूचर प्लांट बनता है। क्वेश्चन देखो, the period of pregnancy is called, जो पूरा नाइन मंथ का पीरियड है उसको क्या बोलते हैं बच्चों, गेस्टेशन पीरियड बोलते हैं, और इंक्यूबेशन तो नहीं बोलते, ओव्यूलेशन भी नहीं बोलते, तो क्या बोलते हैं, गेस्टेशन पीरियड। अब नेक्स्ट देखिए, the process of release of egg is called, जो एग रिलीज किया जाता है, ठीक है, ओवरी से, तब एग रिलीज किया जाता है फेलोपियन ट्यूब में, तो उसको क्या बोलते हैं, ओवुलेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ओवुलेशन बोलते हैं ना, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, in human being the fertilization occur in, जो फर्टिलाइजेशन होती है ह्यूमन बॉडी में वो कौन से पार्ट में होती है, वो यूट्रस में होती है, वेजाइना में होती है, फेलोपियन ट्यूब में, फेलोपियन ट्यूब में होती है, ठीक है बच्चों। जो यहाँ पे ऐसे ट्यूब बनी होती है, यहाँ पे फिंगर लाइक फिम्ब्री हम उसको बोलते हैं, यहाँ पे ऐसे, और यहाँ ओवरी होती है, तो यहाँ पे जो फेलोपियन ट्यूब वाला ये हिस्सा है, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन होती है, ठीक है, तो फेलोपियन ट्यूब में। नेक्स्ट देखिए, along the path of the vas deferens the secretion of which gland provide nutrition to the sperm. आपको क्या बताना बच्चों, कौन सी ग्लैंड जो स्पर्म है उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराती है, सेमिनल वेसिकल, स्क्रोटम या यूरिनरी ब्लैडर, कौन प्रोवाइड कराती है, सेमिनल वेसिकल इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है, वही उसको फूड नरिशमेंट करती है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, the period during the adolescence when the reproductive tissue begins to mature is called, क्या बोलते हैं उसको, प्यूबर्टी बोलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चों, the period during adolescence when the reproductive tissue begins to mature is called, वो टाइम पीरियड क्या कहलाता है? प्यूबर्टी। क्या कहलाता है बच्चों? प्यूबर्टी। नेक्स्ट देखो बच्चों, ये क्या पूछा गया है, the flower of the hibiscus plant is, जो हिबिस्कस जो प्लांट है उसका जो फ्लावर है वो यूनिसेक्सुअल है या बाइसेक्सुअल है, बताइए क्या होता है? यूनिसेक्सुअल क्या होता है? जिसमें सिर्फ या तो मेल पार्ट हो या तो फीमेल पार्ट हो, तो वो तो होते हैं यूनिसेक्सुअल। बाइसेक्सुअल जिनमें मेल पार्ट भी और फीमेल पार्ट भी हो, तो हिबिस्कस कैसा है? वो है बाइसेक्सुअल प्लांट। अगर एक होता है पपाया, तो एक है बच्चों वाटरमेलन और एक है पपाया, ये दोनों यूनिसेक्सुअल है, आपको याद रखने हैं कौन कौन, वाटरमेलन और पपाया, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो बच्चों, in human males the testes lie in the scrotum because it help. तो इसमें आपको क्या बताना है कि जो ह्यूमन टेस्टीज हैं वो स्क्रोटम में होती हैं, तो उसका कारण क्या है? तो आपको ये पता है कि जो स्पर्म है उसको बॉडी से दो डिग्री टेम्परेचर कम चाहिए होता है, तो इसी वजह से जो टेस्टीज़ हैं, क्योंकि बॉडी का टेम्परेचर तो हमारा फिक्स रहेगा थर्टी सेवन, तो इसी वजह से वो बॉडी से बाहर जो स्क्रोटम है उसके अंदर क्या होती है टेस्टीज़, क्योंकि उसको जो क्या है टेम्परेचर वो कम रिक्वायर्ड होता है, किसको बनने के लिए, स्पर्म को बनने के लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, which of the following method of contraception protection from the sexual transmitted disease, इनमें से कौन सा जो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है वो डिजीज़ के ट्रांसफ़र होने से रोकता है? वो कॉपर टी है, वो ओरल पिल्स है या कॉन्डम है? कॉन्डम ही एक ऐसा मेथड है जो, अ, एक बैरियर मेथड जो डिजीज़ को भी ट्रांसफ़र नहीं होने देता। कॉपर टी एक क्या है, एक आई यू सी डी है, ठीक है ना, इंट्रा यूट्राइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस क्या आता है। नेक्स्ट देखिए, which among the following disease is not sexually transmit disease, इनमें से कौन सी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड ट्रांसमिटेड डिजीज़ नहीं है? सिफाइलिस नहीं है, गोनोरिया नहीं है, हेपेटाइटिस नहीं है। सिफाइलिस भी है, गोनोरिया भी है, हेपेटाइटिस नहीं है, ठीक है। तीन डिजीज़ आपको याद रखनी है, सिफाइलिस, गोनोरिया और एड्स। एड्स है किसकी? वायरस की डिजीज़ है। किसकी है बच्चों? वायरस की डिजीज़ है। इसके वायरस का नाम बताओ, आगे क्वेश्चन भी मिलेगा ये आपको, एच आई वी। अच्छा, एच आई वी की फुल फॉर्म बताओ आप मुझे, human immuno deficiency virus, human immuno deficiency virus. AIDS की क्या है? एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ठीक है, समझ गए, गुड। और ये दोनों किस चीज़ की डिजीज़ हैं? ये दोनों बैक्टीरिया की हैं। और एड्स किस चीज़ की है? वायरस की है। अब देखो नेक्स्ट, डिफाइन प्लेसेंटा। प्लेसेंटा क्या है? देखो प्लेसेंटा, सेंटा आया है, किस चीज़ के लिए सेंटा है? अब ये जो मदर, ठीक है, मदर और जो बेबी होता है उसके बीच में एक टिश्यू का कनेक्शन होता है, जिसमें से ब्लड के थ्रू सारा ऑक्सीजन या सारा फूड और जो गैसियस एक्सचेंज है वो सारा चलता रहता है। मतलब सब कुछ इस टिश्यू के थ्रू ही मदर और बच्चे के बीच में जो कनेक्शन बनता है या फूड एनर्जी सारा ट्रांसफ़र प्लेसेंटा के थ्रू ही होता है। तो बच्चे के लिए यही टिश्यू क्या है? सेंटा क्लोज है, ठीक है, प्लेसेंटा याद रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, the ratio of number of chromosome in a human zygote and sperm, ठीक है, ह्यूमन जाइगोट में और स्पर्म में आपको नंबर ऑफ क्रोमोसोम का रेशो बताना है। देखिए अगर आप बात करें जाइगोट में तो जाइगोट में होते हैं बच्चों पेयर में, क्या होते हैं? पेयर में। मान लीजिए आपको मिलेंगे 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम, क्योंकि हमारी बॉडी में 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। और अगर आप स्पर्म में बात करें, क्योंकि वो एक गैमेट है, तो गैमेट में पेयर क्रोमोसोम नहीं होते, सिर्फ 23 क्रोमोसोम प्रेजेंट होंगे। तो आप क्या लिख सकते हैं इसको? टू रेशो वन लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि ये इसका डबल है और ये इसका एक है, क्योंकि ये पेयर है और ये सिर्फ 23 है, तो लिख सकते हैं बच्चों। बहुत अच्छे। तो ये पहले भी मैंने क्वेश्चन कराए थे कि एक, अ, 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, उसमें से जो 22 हैं उनको बोलते हैं ऑटोसोम्स। क्या बोलते हैं? ऑटोसोम्स, जो कि सारे कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, और उनमें से एक क्रोमोसोम होता है जिसको हम सेक्स क्रोमोसोम बोलते हैं, जो कि भाई वो मेल होगा या फीमेल उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए, out of which of the following process does not lead to the formation of a clone. इनमें से कौन सा प्रोसेस है जो कि क्लोन फॉर्मेशन में हेल्प नहीं करने वाला है? वो फ्यूजन होगा, वो टिश्यू कल्चर होगा, या फिर वो फर्टिलाइजेशन होगा। फर्टिलाइजेशन से कभी भी क्लोन नहीं बनता है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए बच्चों, हाइड्रा REPRODUCE बाय किससे, अ, REPRODUCE करता है? बडिंग से REPRODUCE वो करता है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए, tubectomy is carried out by blocking. Tubectomy क्या होता है? एक होता है वासेक्टमी, ठीक है, जिसमें देखो वासेक्टमी मतलब वास डिफरेंस को ब्लॉक किया गया है, और ट्यूबेक्टमी मतलब फेलोपियन ट्यूब को ब्लॉक किया गया है। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पे? फेलोपियन ट्यूब को। ट्यूब मतलब फेलोपियन ट्यूब, ट्यूब ही उसने खुद ही बोल दिया, और यहाँ पे बोलता है वासेक्टमी मतलब वास डिफरेंस को ब्लॉक किया गया है, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, और ये सर्जिकल मेथड होते हैं। कौन से हैं? Surgical method. AIDS caused due to the infection of virus, और कौन सा वायरस है? H I V, human immuno deficiency virus. Next देखिए, इम्प्लांटेशन क्या होता है? इम्प्लांटेशन बताओ मुझे क्या होता है। तब भी क्या है, तब, तब फर्टिलाइजेशन हो जाती है, तो जो फर्टिलाइज्ड जो एग अब है वो यहाँ पे एम्बेड होता है। ठीक है, एम्बेड मतलब एंडोमेट्रियम में वो फिट होता है यहाँ पे आके, तो इसी को हम क्या बोलते हैं? इम्प्लांटेशन। ठीक है बच्चों, क्या बोलते हैं? इम्प्लांटेशन। अब बताइए डिफाइन गैमेट्स। गैमेट्स क्या होते हैं? गैमेट्स बताइए, गैमेट्स क्या होते हैं? जो सेल्स होती हैं जो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में टेक पार्ट करती है, उन्हीं को क्या बोलते हैं? गैमेट्स। मेल गैमेट कौन सा होता है बताओ? मेल गैमेट स्पर्म होता है, और फीमेल गैमेट क्या होता है? एग होता है। ध्यान रखेंगे। ओवी पैरस दो टर्म होती है बच्चों, ओवी पैरस और वीवी पैरस, पैरस और वीवी पैरस दो टर्म्स होती हैं। ओवी पैरस वो होते हैं जो एग ले करते हैं, ठीक है, तब फर्टिलाइजेशन मतलब तब कंप्लीट प्रोसेस हो जाता है, तब वो एग ले करते हैं। और वीवी पैरस क्या होते हैं? जो यंग वन को बर्थ करते हैं, ठीक है, यंग वन जैसे ह्यूमन बीइंग में होता है। और कई ऑर्गेनिज्म आपने देखे होंगे जो कि एग ले करते हैं, ठीक है, एग। फिर एच आई वी, अभी फुल फॉर्म हमने देख ली थी, I U C D intrauterine contraceptive devices, ये भी ऊपर बात की थी। और अब ये क्या है?
Which unicellular organism caused kala-azar, ठीक है, तो बताइए कौन करता है कालाजार? लशमानिया, ठीक है, इसका आंसर क्या है? लशमानिया। अब फिर देखिए which kind of reproduction in yeast, yeast में कौन सी तरीके की रिप्रोडक्शन कौन सी होती है बच्चों, बताओ मुझे? बडिंग। कौन सी होती है यीस्ट में? बडिंग होती है। फिर बताइए पार्चुरेशन क्या होता है? तब देखो गेस्टेशन पीरियड पूरा हो गया, मतलब जो स्टार्टिंग से लेके फर्टिलाइजेशन से लेके नाइन मंथ का जो पीरियड है उसको गेस्टेशन पीरियड बोलते हैं, पर तब उसका बर्थ होता है, मतलब तब डिलीवरी होती है, उस प्रोसेस को पार्चुरेशन बोलते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, the part of plant which is grafted on the plant, which part of the plant, उसको क्या बोला जाता है जो कि ग्राफ्ट किया जाता है। आप ऐसे करते हैं ना, तब हमें क्या करनी होती है, ग्राफ्टिंग करनी होती है, तो प्लांट के ऊपर एक पार्ट रखा जाता है। तो देखो एक जो प्लांट ऊपर रखा गया, ये एक तो नीचे वाला प्लांट है, ठीक है, और इसको बोलते हैं हम स्टोक, क्या बोलते हैं बच्चों? स्टोक बोलते हैं। और जो प्लांट ग्राफ्ट किया गया है उस पार्ट को क्या बोलेंगे, उस प्लांट के पार्ट को क्या नाम दिया जाता है? सियोन बोला जाता है, ठीक है, तो ये याद रखेंगे, ठीक है बच्चों।